Hey guys, welcome to my channel guys. यार विंटर सीजन चल रहा है और अगर आप एक बजट जो है वो immersion rod ढूंढ रहे हो तो यार आज हम आपके लिए लेकर आए हैं havells की तरफ से आने वाली इनकी एच बी फिफ्टीन। ये immersion rod यार काफी बजट प्राइस पर देखने को मिल जाती है। इसका आज हम Unboxing करने वाले हैं, आपको इसका रिव्यू देने वाले हैं और इस वीडियो में डेमो भी आपको दिखाने वाले हैं कि किस तरीके से वर्क करती है। और अगर आपका बजट लगभग अंडर एट हंड्रेड रुपीज के आसपास है या वन थाउजेंड रुपीज के आसपास है तो क्या आपको इस immersion rod को परचेस करना चाहिए या फिर नहीं, या फिर अदर ऑप्शन जो मार्केट में उनकी तरफ आपको देखना चाहिए। तो चैनल पर पहली बार आए हो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये देख सकते हो, ये रहा बॉक्स, सामने की तरफ havells की ब्रांडिंग मिल जाती है, इलेक्ट्रिक immersion rod यहाँ पर लिखा गया है, एच बी फिफ्टीन इसका मॉडल नंबर है और वाटर प्रूफ यहाँ पर बताया गया है क्योंकि ये वाटर प्रूफ यहाँ पर है और दो साल की कंप्रेहेंसिव वारंटी मिल जाती है। पंद्रह सौ वॉट का ये यहाँ पर मॉडल आपको मिलता है। इसके अलावा एच पी टेन भी मिल जाता है वन थाउजेंड what के साथ, तो ये सौ रुपये सस्ता होगा इससे। और इधर की बात करते हैं तो यहाँ पर कुछ डिटेल दी गई है, जैसे कि अक्टूबर दो हज़ार तेईस में इसकी मैन्युफैक्चरिंग हुई है, one thousand ninety M R P लिखी गई है, लेकिन ये आपको आठ सौ या आठ सौ से नीचे आपको आराम से मिल जाता है। इस तरफ कुछ इसके जो आपको फीचर्स है वो मिल जाते हैं, जैसे कि हीट ट्रांसफर के बारे में बताया गया है, I S I mark आपको देखने को मिल जाता है, निकल की प्लेटिंग है, हीटिंग इंडिकेटर है, टच प्रोटेक्शन कवर भी मिल जाता है और कुछ यहाँ पर दिया हुआ है कि किस तरीके से आपको इसे यूज करना है। तो ये सब हम आपको वीडियो में आगे बताएंगे। और फटाफट से क्या करते हैं, इसको हम जो है वो अनबॉक्स कर लेते हैं। और अनबॉक्स के लिए यहाँ पर कुछ बहुत ज़्यादा यहाँ पर है नहीं, नॉर्मल सी आपको यहाँ पर पैकेजिंग देखने को मिल जाती है। वैसे पैकेजिंग यहाँ पर काफ़ी अच्छी आपको havells की तरफ से देखने को मिल जाती है। तो बॉक्स यहाँ पर है, फटाफट से बॉक्स को यार हम साइड में रख देते हैं यहाँ पर। और ये रही हमारी कुछ इस तरीके के बॉक्स पैक के साथ यहाँ पर देखने को मिलती है। तो सील है, तो यहाँ पर आपको ये भी नहीं रहेगा कि ये कोई प्रोडक्ट जो है वो जो यूज्ड है उस तरीके का नहीं है यहाँ पर। और अगर आप ऑनलाइन मंगाते हैं तो इसी तरीके की पैकेजिंग आती है। तो फटाफट से यहाँ पर इसको मैं कट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मैंने कुछ इस तरीके से इसे कट कर लिया और फटाफट से जो अपना यहाँ पर जो हमारा immersion rod है उसे हम बाहर निकाल लेते हैं। और कुछ इस तरीके की पैकेजिंग में मिल जाता है, तो सेफ पैकेजिंग है और इससे आपको प्रोडक्ट जो है वो डैमेज वगैरह भी नहीं होगा। और इसे हम तब तक साइड रख देते हैं। और यहाँ पर आपको इनकी एक यूजर मैनुअल देखने को मिल जाती है। ये इनकी H B ten, H P ten, इसके अलावा एच बी फिफ्टीन और एच पी फिफ्टीन के के लिए सेम टू सेम यहाँ पर आपको देखने को मिलते हैं। दो साल की वारंटी का स्टिकर भी है। और यहाँ पर मैं रिकमेंड करूंगा आप इसे ज़रूर से पढ़ें, इसके अंदर काफ़ी सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाती है। अगर आप फर्स्ट टाइम यूज़ कर रहे हैं, अगर आप बाद में मतलब पहले भी यूज़ कर चुके हैं तो फिर आपको इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। वारंटी कार्ड है यहाँ पर और दो साल की वारंटी आप आराम से ले सकते हैं। और इसे हम फटाफट साइड में रख देते हैं। और ये हमारी यहाँ पर immersion rod है और फटाफट से हम जो इसका जो भी चीज़ है थर्माकोल आराम से उसे हम निकाल देते हैं।
तो यहाँ पर बताया गया कि निकल प्लेटिंग आपको देखने को मिल जाती है और ऊपर की तरफ आप देख सकते हो काफ़ी अच्छी तरीके से यहाँ पर ग्रिप है वो प्रोवाइड किया गया है। और यहाँ पर मेरे ख्याल से एल ई डी इंडिकेटर मिल जाता है, havells की ब्रांडिंग आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। और डिज़ाइन मैं कहूँगा डिज़ाइन वाइज यहाँ पर havells के प्रोडक्ट अच्छे रहते हैं। और यहाँ पर मैं फटाफट जो है वो केबल आपको दिखा देता हूँ। तो केबल यहाँ पर आप देख सकते हो काफ़ी बड़े सोलह एम्पियर प्लग के साथ आपको देखने को मिलता है, जो कि नॉर्मल तो प्लग आपका नहीं लग पाएगा। और यहाँ पर भी इनका कुछ दिया गया है और मैं रिकमेंड करूंगा यूज़ करने से पहले इसको रिमूव कर दे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। और केबल की लेंथ मैं आपको फटाफट से यहाँ पर चेक करा देता हूँ कि कितनी आपको मिल जाती है। और मेरे ख्याल से ये एक मीटर से डेढ़ मीटर की केबल आपको यहाँ पर मिल जाएगी, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं होगी, आप आराम से यूज़ कर सकते हैं। और मैं फटाफट से दिखा देता हूँ। और वही यहाँ पर मुझे पता था कि एक मीटर के आसपास ये केबल मिल जाती है। और प्लग भी यहाँ पर काफ़ी स्टर्डी यहाँ पर मटेरियल से बनाया गया और होल्ड करने में ठीक है, उसमें कोई दिक्कत यहाँ पर नहीं है। और केबल की क्वालिटी भी यहाँ पर ठीक है, ऐसे नहीं है कि आपका लगभग तीन चार पाँच साल तक अगर आप अच्छे से यूज़ करते हैं तो चल जाएगी। और ये आपकी यहाँ पर रॉड आप देख सकते हो और इसमें कैसे दिखाने वाला ज़्यादा है नहीं, नॉर्मल सी यहाँ पर जैसा रॉड रहता है। और यहाँ पर कुछ आपका जो लिखा गया कि वाटर लेवल आपको कहाँ तक रखना है और मिनिमम यहाँ तक रख सकते हो आप, यहाँ तक आप रख सकते हो, इस यहाँ तक भी रख सकते हो, तो पूरा यहाँ पर भरने की ज़रूरत नहीं है, ऐसा यहाँ पर बॉक्स के पीछे भी लिखकर बताया गया है। और यहाँ पर कुछ चीज़ें लिखी गई हैं, मॉडल नंबर लिखा गया है, किस वोल्ट पर चलता है, टू थर्टी वोल्ट और फिफ्टी हर्ट्ज की यहाँ पर जो भी नॉर्मल रहती है, I S I mark भी दिया गया है और वाटर लेवल वगैरह मैंने आपको बता दिया। मेड इन इंडिया है, जो कि अगेन काफ़ी बढ़िया चीज़ आपको मिल जाती है। और यहाँ पर जो इनके ग्रिप है और एक यहाँ पर हुक आपको देखने को मिलता है जो कि आपकी बकेट में रहेगा, वो आगे वीडियो में मैं आपको डेमो में दिखाऊंगा किस तरीके से आपको यहाँ पर सेट करना है। तो देख सकते हो यार सारी चीज़ें मैंने लगभग आपको जो भी आउट ऑफ the box चीज़ें बतानी होती है वो सब मैंने आपको बता दी। और फाइनली जिस काम के लिए आप इसे परचेस करते हो, पानी गर्म करने के लिए, वो मैं आपको फटाफट से दिखा देता हूँ। तो यार फटाफट से यार डेमो यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। देख सकते हो ये रही havells की यहाँ पर एच बी फिफ्टीन रॉड और वो देख सकते हैं पानी मैंने यहाँ पर भर दिया है। और पूरा पानी भरो तभी डालना, कभी भी खाली पर मत डालना वरना डैमेज हो सकती है यहाँ पर आपकी रॉड। और बाकी यहाँ पर आप सब देख सकते हो और पानी यहाँ पर देख सकते हो लगभग भरा हुआ है, बिल्कुल भी मत भर देना। और यहाँ पर कुछ इस तरीके की यहाँ पर जो मैंने जो लकड़ी है उसका इस्तेमाल किया और वहाँ पर सेट करने की कोशिश की, तो आप भी ऐसे ही करना, नहीं तो अगर आप डायरेक्ट कोने में लगाओगे ना तो क्या रहेगा, जो रॉड है वो आपकी टच करेगी, तो यहाँ पर जलने का खतरा हो सकता है। और यहाँ पर जो आपको जो कॉर्ड दिया गया उसके लिए भी आपको सोलह एम्पियर वाला ही प्लग देखना है, उसमें ही लगाना, नॉर्मल वाले में तो लगेगा ही नहीं। और कोशिश करना है कि आपको अच्छे से अच्छे प्लग में लगाना है, क्योंकि काफ़ी हाई पावर है, पंद्रह सौ वोट है, तो हाई पावर में यहाँ पर है। और मैंने प्लग लगा दिया है लगभग, अभी ऑन नहीं किया है। और आपको सेट वगैरह कर लेना है। और मैंने लगभग यहाँ पर सेट कर लिया है, पूरा नहीं भरना है, थोड़ा थोड़ा भरना है। और आपको देख लेना है कि कहीं मतलब जो इसकी ऊपर वाली जो चीज़ रहती है वो पानी में नहीं जानी चाहिए, वरना शॉर्ट सर्किट हो सकता है।
और मैंने यहाँ पर प्लग ऑन कर दिया है और लाइट यहाँ पर आप देख सकते हो जलना स्टार्ट हो चुकी है और हमारा पानी गर्म होना स्टार्ट हो चुका है। और कुछ यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा एक बाल्टी यहाँ पर लगभग दस पंद्रह मिनट यहाँ पर लगते हैं पूरी तरीके से यहाँ पर गर्म होने के लिए। तो देख सकते हो पानी भरा और कभी भी जो है वो आपको हाथ नहीं डालना है इसके अंदर, क्योंकि कंपनी ने कहीं भी मेंशन नहीं किया है कि चलते हुए रॉड में आप हाथ डालोगे तो यहाँ पर आपको करंट भी लग सकता है यहाँ पर। तो ये अपने रिस्क पर ही आप डालना, मैं बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करता हूँ, जब ऑन हो तो हाथ मत डालना। तो फाइनली यहाँ पर मैं देख सकते हो कि मुझे लग रहा है कि अब पानी गर्म हो चुका है, तो डायरेक्ट आपको नहीं उठाना है इसे। डायरेक्ट उठाओगे तो यार करंट लग सकता है, शॉर्ट सर्किट हो सकता है। पहले आपको क्या करना है, जो प्लग है उसको ऑफ कर देना है। जब ऑफ कर देना है उसके बाद आपको यहाँ पर जो है वो सही तरीके से इसे उठाना है, जिससे कि यहाँ पर जो शॉर्ट सर्किट है उसका खतरा बिल्कुल भी ना हो। और ऐसे आपको कहीं भी नहीं रखना है, क्योंकि पानी के अलावा कहीं भी रखोगे तो हो सकता है शॉर्ट सर्किट हो जाए या जो चीज़ पर आप रखते हो वो जल भी जाए। तो आपको जमीन पर भी नहीं रखना है और आपको ऐसी जगह पर रखना है जहां पर ये लटका रहे कुछ देर के लिए, जब तक ठंडा नहीं हो जाता। तो फाइनली आप देख लिया आपने कि पानी भी आराम से ये रॉड जो है वो गर्म कर देती है, कोई दिक्कत नहीं होती। इसकी जो फिफ्टीन हंड्रेड what की कैपेसिटी है वो इसे पानी गर्म करने में काफी जल्दी करती है और मैं कहूंगा कि आराम से आप कोई दिक्कत नहीं होगी। और जो ब्रांड है havells, उसके जो प्रोडक्ट रहते हैं वो काफी अमेजिंग रहते हैं, तो यहाँ पर कोई आपको दिक्कत नहीं रहेगी। और वाटर प्रूफ की अगर आप लोकल खरीदते हो दो सौ तीन सौ चार सौ रुपए वाली, उसमें आपको I S I mark भी नहीं देखने को मिलता है और इस तरीके के कोई भी प्रोटेक्शन आपको देखने को नहीं मिलती है। तो अगर तो मेरे ख्याल से मैं जो है वो रिकमेंड करूँ कि अगर आप खरीद रहे हो तो आप ये वाली रॉड जरूर से खरीदो। havells की आती है एच बी फिफ्टीन। इसका जो मुझे करंट प्राइस पड़ा वो सेवन सेवन फोर था, मतलब सात सौ चौहत्तर रुपए की ये मुझे पड़ी। ऑफलाइन ऑनलाइन आप देख सकते हो, अगर ऑफलाइन मुझे कहीं मिली नहीं, मैंने ऑनलाइन अमेजोन से मंगाई थी, ऑफलाइन आपको मिलती है तो आप जरूर से परचेस कर सकते हो। और मेरे ख्याल से अगर आप परचेस कर ही रहे हो, havells नहीं परचेस कर रहे हो तो और कोई अच्छे ब्रांड की परचेस करो, बगैर ब्रांड की यहाँ पर मैं रिकमेंड नहीं करूंगा कि आप परचेस करो, क्योंकि ये अभी अगर आप सस्ता लेते हो बाद में आपको बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। तो देख सकते हो बाकी कुछ यहाँ पर ज़्यादा था नहीं, डेमो दिखा दिया, अनबॉक्सिंग दिखा दिया, रिव्यू दिखा दिया इस havells की immersion rod का एच बी फिफ्टीन मॉडल। और मेरे ख्याल से इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको दी है, जाकर अगर परचेस करना चाहते हो ऑनलाइन तो वो भी परचेस कर सकते हो और ऑफलाइन तो कर ही सकते हो। तो यार वीडियो अच्छी लगी जरूर से वीडियो को लाइक करो और वीडियो को शेयर भी कर देना यार, और चैनल पर पहली बार आए थे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, हमारी फैमिली के साथ जुड़ जाना। मिलता हूं आपसे नई वीडियो।